नमस्कार दोस्तों करेर अद्डठा में आपको बहुत बहुत स्वागत है मेरा नाम धरम और आप देख रहो हो मेरा चैनल करीर अड़ा दूस्तों अभी तक मेरी चैनल को जिन दोस्टों अभी 2030 में बीटेक में पास आउट हुआ था और तब की मार्केट एक अलग मार्केट थी और अपकी मार्केट एक अलग मार्केट है मैं यह नहीं कहा रहा हूँ कि बीटेक करना बिल्कुल भी गलत है लेकिन हाँ अगर आप जवरजस्ति करते हो कोई भी चीज जैसे लाइप में कोई भी चीज होता आपको जोड़ जवरश्ति करके करा जाता है तो वो चीज में आपका मन नहीं लगता है तो उसी दरफ पढ़ एक market boom थी मतलब अपने peak point पे था उस समय भी बहुत सारे engineering college तो नहीं कर सकते लेकिन हाँ college खुल गए थे तो उस time इतने लोगों ने एडविशन लिया इतने लोगों ने एडविशन लिया और जब हमारा first year का result आया तो हम लोग इसी ब्रांच में 90 लोग थे 90 लोगों में से लगब 40 लोग फेल हो गए थे तो 50 लोग बस बचे हुए थे जो पास हुए थे उसके दिरे दिरे फाइनल लियर तक जाते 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 विशुलाइज किया मैंने देखा कि आदें लोग ऐसे थे जो अपने घर के प्रेशर में जर्णिर कर रहे थे मतलब घर वाले चाह रहे थे मेरे पापा चाह रहे हैं मेरे एंगन सब्सक्राइबाद कर रहे थे तो प्लीज दोस्तों जो मेरे भाई-बाई-लोग है रियपक तो लगती है लेकिन हाँ state level की इंजिनिंग में कचड़ा फैल गया है और उस कचड़े में से आपको निकलना पड़ेगा अगर आप उस कचड़े में फसे रहोगे तो आपको problem हो जाएगी state level की इंजिनिंग में बहुत अच्छे-च्छे college है लेकिन हाँ यह करता आप इंट्रस्टेट कितने हो अगर आप इंट्रस्टेट हो तो जरूर इंजिनिंग करो क्योंकि आज भी इंजिनिंग की मार्केट उतनी अच्छी है बाहर जॉब के लिए जितनी पहले थी लिकिन यह है quantity ने quality भी फोकस करो आपको practical knowledge होना चाहिए अगर आपको practical knowledge नहीं से अच्छा है कि आप अगर आपके अंदर हुनर है कुछ कर दिखाने का तब करो और अगर नहीं है तो प्लीज इंजिनिंग करने मच जाओ आप नहीं तो वही है कहीं नहीं आप अपने आपको भी टेंसन में डालोगे मैं बता रहा हूं कि चार साल आपको बहुत अच्छे से लगेंगे लेकिन जब पास आउट हो गए तो रेली बता रहा हूं मेरा परस्नल एक्स्पीरेंस में कई सारे दोस्त्रेट हो गए मन नहीं लगता था मतलब ऐसा लगता था क्या जिन्दी में गलती कर लिया तो बहुत सारी प्राब्लम्स होती है वीडियो जादे लंबी मैं क्या बता हूं आप लोगों को और सारी वीडियो में इसके बारे में डिसक्रेशन करूंगा लेकिन इस वीडियो में बस इतना ही दोस्तों उमेद करता हूं यह वीडियो आप लोगों के लिए भी हेल्प लोगा और आप यह वीडियो अपने दोस्तों के साथ भी सेयर कर बोस्तु